मित्रों, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार का एक साल एक महीने का कार्यकाल पूरा हुआ। लोग हजारों की संख्या में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कहना चाहूंगा, जिनके बारे में बहुत लंबा लंबा बोलते रहे, कर्मचारी, कर्मचारियों के अधिकारियों की हितैषी है, यही कहते रहे, मुख्यमंत्री की अर्थी निकाल रहे। मित्रों, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार का एक साल एक महीने का कार्यकाल पूरा हुआ और इस एक साल एक महीने के कार्यकाल में अगर हम देखें कि जो जनाक्रोश देखने को मिल रहा है, लोग हजारों की संख्या में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। और विशेष तौर से मैं इस बात का मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, जिनके बारे में बहुत लंबा लंबा बोलते रहे, कर्मचारी, कर्मचारियों के अधिकारियों की हितैषी है, यही कहते रहे। और हिमाचल प्रदेश में एक साल के छोटे से कार्यकाल में हजारों की संख्या में कर्मचारी सड़कों पर सरकार के खिलाफ नारे लगा रहे हैं, मुख्यमंत्री की अर्थी निकाल रहे हैं। इसका संदेश मुझे लगता है कि बड़ा सीधा सा है कि सरकार हर मोर्चे पर असफल हो गई है, बुरी तरह से असफल हो गई है। और कर्मचारी खासतौर से मैं जिक्र करूंगा इन दिनों में जो चल रहा है, जो जिनको समय पर सैलरी नहीं मिल पा रही है, इन मुद्दों को लेकर के कर्मचारी अब प्रश्न पूछ रहे हैं। हम तो कुछ नहीं कर रहे हैं, हम तो कुछ नहीं बोल रहे हैं, लेकिन जिनके साथ आपने वादे किए थे वही लोग आपको पूछ रहे हैं, तो उनका जवाब दीजिए, ये जवाब देना पड़ेगा। और इसलिए मैं ये कहूंगा कि हिमाचल प्रदेश में परिस्थिति इस प्रकार बन गई कांग्रेस सरकार की कि हकीकत अब उनको मालूम पड़ गई है। जो हमें कहते थे कि JairamThakur ने लोन लिया, 12 महीने में बारह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा ऋण ले लिया और तेरहवां महीना अभी चला है तो तेरहवें महीने में अभी एक हजार करोड़ रुपए और एक दो दिन में लेने वाले हैं। और निश्चित रूप से हिमाचल प्रदेश में मैं इस बात को कहना चाहूंगा कि, कि सबसे ज्यादा रफ्तार से ऋण लेने वाले मुख्यमंत्री के नाते किसी का अगर नाम होगा तो वर्तमान मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का होगा।
एक योजना जमीनी हकीकत के साथ जमीन पर उतर नहीं पाई एक साल के कार्यकाल में। लेकिन हिमाचल प्रदेश में परिस्थिति ये हो गई, कर्मचारियों की पेंशन का विषय तो बाद का विषय है, लेकिन सैलरी समय पर देने की स्थिति नहीं हो पा हो पा रही है। और इसलिए ये बहुत सारे विषय हैं जिन बातों को लेकर के सरकार के खिलाफ एक निराशा, नाराजगी का एक माहौल है। और मैं ये भी कहना चाहूंगा कि हिमाचल प्रदेश में हम इस बात को भी देख रहे हैं कि कि जो एक साल का कार्यकाल बीता है कि पूरे सभी क्षेत्रों में अगर विकास की अगर हम गति को देखेंगे तो वो रुका पड़ा है। स्वच्छता के लिए हम शायद मेकल में 56 नंबर पर थे, कितना नंबर एग्जैक्ट नंबर मालूम नहीं है, शायद मेकल में यही नंबर था शायद। आज हम स्वच्छता की दृष्टि से पूरे देश भर में सबसे पिछड़े हुए राज्य हैं, सबसे पीछे चले गए राज्य, उनमें से हम मतलब डेढ़ सौ से ऊपर हमारा स्थान चला गया है। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि हम आगे बढ़ कहाँ रहे हैं।